अभी हमारी बातचीत चल रही है आलोक धन्वा की कविता पतंग पर। पिछले वीडियो में हमने देखा, कविता में आलोक धन्वा के बारे में सुना और कविता के प्रथम स्टंजा सबसे तेज बौछारे गई से लेकर के तितलियों की इतनी नाजुक दुनिया के बारे में हमने पढ़ा। हमने इसकी भाव सहित व्याख्या देखी है। अब हम कविता के द्वितीय स्टेंजा जन्म से ही वे से आगे की शुरुआत करते हैं। जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं कपास, पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास। बच्चों के जन्म के समय क्या कल्पना की गई है कि बच्चे एक अपने साथ वो कपास लेकर के आते हैं, यानी कपास की तुलना बच्चों के साथ की गई है। कपास कैसा होता है? कपास हल्का होता है और सबसे बड़ी बात वह स्पंजी होता है और मुलायम होता है। स्पंजी और मुलायम होने का ये जो खास गुण कपास के पास है, इसके कारण अब कपास जो है वह किसी भी चोट या घात से उसे, उसके साथ उसको कोई कष्ट नहीं पहुंचता, बल्कि उसको वह एक नया आकार ले लेता है। उसी प्रकार जो बच्चे हैं उनको भी किसी खरोच, किसी चोट, किसी घात से उनको दुख नहीं होता, उनमें कोई बुराई नहीं आती, बल्कि ये दुख, ये कष्ट, ये घात उनके लिए आघात बन जाते हैं, उनके लिए नए अनुभव बनते हैं और ये अनुभव उसके भविष्य के लिए उनको ज्ञान के काम आते हैं। वह अनुभव ही उनका ज्ञान होता है और भविष्य की भविष्य की इमारत इसी अनुभव पर खड़ी होती है। पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास। पैरों की बेचैनी इसकी तुलना की गई है, यानी कि उनके पैर चंचल हैं, उसमें ऊर्जा बहुत है ऐसा लगता है, और ये ऊर्जा वाले पैर ऐसा लगता है कि पूरी पृथ्वी उनके पैरों के पास आना चाहती है। यहाँ पृथ्वी का मानवीकरण हुआ है, यानी कि पूरी पृथ्वी उनके पैरों के पास आना चाहती है। कहने का तात्पर्य है कि बच्चों के पैर इतने चंचल, इतने ऊर्जावान होते हैं, ऐसा लगता है जैसे वो पूरी पृथ्वी पर वो चलेंगे, वो पूरी पृथ्वी को नाप लेना चाहते हैं। जब ये दौड़ते हैं बेसुध, छतों को भी नरम बनाते हुए, दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, बच्चे जब छतों पर दौड़ते हैं, छत कठोर होती है, लेकिन जब बच्चे उस पर दौड़ते हैं तो उनके कोमल पांव जब छतों पर पड़ते हैं तो बच्चों को तो चोट लगती नहीं। इसलिए कल्पना की गई है कि छत इतनी मुलायम है, यानी इतनी मुलायम है कि बच्चों को चोट नहीं लगती।
तो छतों को भी नरम बनाते हुए, इसीलिए कहा गया है कि वो छतों को नरम बना देते हैं। यानी कि जो जो छत कठोर है, उस पर वह इतनी धमा चौकड़ी करते हैं कि ऐसा लगता है कि पूरी छत फूलों की बनी हुई है। वह छतों को कोमल बना देते हैं। और जब वो उस पर दौड़ते हैं तो उसकी जो आवाज़ आती है वो कैसी होती है? दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए। ऐसा लगता है जैसे दिशाओं में वह ढोल बजा रहे हों। जब वे पेंग भरते हुए चले आते हैं, डाल की तरह लचीले बेग से अक्सर, पेंग की तरह, जैसे हम एक पेंग की कल्पना की गई है कि वह लोचक, लोच के साथ वह आगे बढ़ती है, उसी तरह जब वे पेंग भरते हैं, जब वो लोच के साथ दौड़ते हुए हैं, डाल की तरह लचीले बेग से अक्सर वो लोच के साथ डाली के, पेड़ की डाली की तरह जब झूमते हैं, छतों के खतरनाक किनारों तक उस समय गिरने से बचाता है उन्हें सिर्फ़ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत। जब वो लोच के साथ जब वो दौड़ते हैं और दौड़ते हुए जब छत की बारी किनारे तक आ जाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे अब गिरने वाले हैं तो उनको उनका शरीर बचा लेता है। उनके शरीर का जो लोच है, जो उनके शरीर की ऊर्जा है, वह उनको बचा लेती है, गिरने से उनको बचा लेती है। ऐसा लगता है जैसे सिर्फ़ उनके ही रोमांचित शरीर का संगीत, उनके ही शरीर का जो रोमांच है, जो उससे उनके दौड़ने के साथ जो संगीत निकलता है, जब वो तिरछे तिरछे दौड़ते हैं, जो उससे आवाज़ उनके रंध्रों से उन जो एक आवाज़ निकलती है, लगता है यही शरीर, यही रोमांच, यही ऊर्जा उनको गिरने से बचा रही है। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ, यहाँ पर भी मानवीकरण है। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ उन्हें थाम लेती हैं महज एक धागे के सहारे। ऐसा लगता है धड़कती ऊंचाइयाँ, यानी पतंग जो ऊपर नीचे करके ऊपर उठती है, वह कहा जाता है धड़कती ऊंचाइयाँ। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ, यहाँ धड़कती विशेषण भी है ऊंचाइयों का। पतंगों की धड़कती ऊंचाइयाँ उन्हें थाम लेती हैं महज एक धागे के सहारे। ऐसा लगता है जब बच्चे, जब बच्चा अभी अभी गिर जाएगा तो पतंग की डोर थामे हुए ऐसा लगता है जैसे वो गिरने वाला तो था, लेकिन उड़ती हुई पतंग से लगी हुई डोर जिसने, जिसको उसने पकड़ रखा है, उसने उसको गिरने से बचा लिया। पतंगों के साथ साथ वे भी उड़ रहे हैं। ऐसा लगता है जैसे पतंग की डोर पकड़े हुए बच्चे मानो उस पतंग के सहारे सहारे उड़ रहे हैं। उड़ते हुए वो इस छत से उस छत पर, उस जगह से उस जगह बारीकी पर भी जाते हैं जहाँ पर वो गिरने से उनको वो डोर बचा लेती है। अपने रंध्रों के सहारे जो उनके शरीर में जो रोए हैं, उनसे जो संगीत निकलती है, उन रोओं के सहारे, उन जो पतंग है, ये जो डोर है, उनको वो गिरने से बचा लेती है और उसी रोम के सहारे वो पतंग के साथ साथ उड़ते रहते हैं। लेकिन कल्पना करिए, अगर कभी वो गिर जाते हैं, पतंग उड़ाते उड़ाते, खेलते खेलते, दौड़ते दौड़ते कभी बच्चे अगर गिर गए, अगर वे कभी गिरते हैं छतों के खतरनाक किनारों से, क्योंकि बच्चों के अंदर ऊर्जा होती है, इसलिए ऊर्जा से वो सबसे खतरनाक जगह पर पहुँच जाते हैं। अगर वे कभी गिरते हैं छतों के किनारे से और उस खतरनाक जगह पर पहुँचने के कारण कभी-कभी दुर्घटना हो गई, गिर गए और बच जाते हैं तब वो, तो ये जो बच गया और इसके बाद जब वो बच जाते हैं तो इनका गिरना, जैसे कपास पे पहले बात की गई है कि कपास की तरह बच्चे तो कपास की तरह होते हैं, जब उनको चोट लगती है तो और निखर जाते हैं, जैसे कपार जब पीटा जाता है, जब वह जब उस पर चोट लगती है तो और निखर जाता है और और नया नया रूप धारण कर लेता है, जिससे कि हमको सुख मिलता है। उसी तरीके से बच्चे अगर उनको चोट भी लग जाती है कभी, तो इस चोट के कारण उनको दुख नहीं होता, वो रोते नहीं हैं, उनको दुख नहीं होता, उनको कष्ट नहीं होता, बल्कि यह दुख, यह चोट, यह घात उनके लिए उनका अनुभव बन जाती है। यह चोट क्या बन गई? वह बच्चे का अनुभव बन गई। उसको दुख देने की जगह उसका वह अनुभव बन गई और इस यह अनुभव उनका ज्ञान हो गया और इस ज्ञान और इस अनुभव के सहारे अब बच्चे और निडर हो जाते हैं। यानी यह नया अनुभव उनको और जो है ऊर्जा देता है, कुछ करने की और ऊर्जा उनको दे देता है। और भी निडर होकर सुनहले सूरज के सामने आते हैं, यानी कि वे जो सुबह है, जो शरद ऋतु की नई सुबह है, उसमें और ऊर्जा के साथ बच्चे दुनिया के सामने आते हैं। पृथ्वी और भी तेज घूमती हुई आती है। बच्चों, पृथ्वी पृथ्वी का घूमना हम पहले ही देख चुके हैं। ऐसा लगता है जैसे बच्चे पृथ्वी को, पृथ्वी घूमते हुए बच्चों के पैर पे आती है, यानी बच्चे पूरी पृथ्वी को घूमना चाहते हैं, पूरी पृथ्वी को लांघना चाहते हैं। और इस अनुभव के बाद उनकी पृथ्वी पृथ्वी को लांघने की, पृथ्वी को नापने की, पृथ्वी पर चलने की गति और तीव्र हो जाती है। और भी निडर होकर के वो घूमते हैं तो ऐसा लगता है कि पृथ्वी और तेज तेज घूम रही है, यानी कि वो और ऊर्जा के साथ पृथ्वी को नापते हैं। उनके बेचैन पैरों के पास उनके पैर पहले से ज़्यादा ऊर्जावान, पहले से ज़्यादा बेचैन हो जाते हैं। कविता के भावार्थ के बाद आइए हम देखते हैं कि कुछ इसके काव्य और शिल्प की विशेषताएँ क्या हैं। पूरी कविता खड़ी हिंदी में लिखी गई है। जो पहला स्टंजा है उसमें उपमा अलंकार का यूज़ किया गया है, प्रयोग किया गया है, जैसे खरगोश की आँखें, खरगोश की आँखों आँखों का जो लालिमा है उसको, उसकी उपमा दी गई है सवेरे से। और एक मानवीकरण अलंकारों का यूज़ हुआ है, प्रयोग हुआ है, जैसे कि साइक, चमकीली साइकिल तेज चलाते हुए, यहाँ पर मानवीकरण हुआ है, घंटी बजाते हुए, चमकीले इशारों से बुलाते हुए, ये मानवी, यहाँ पर कविता का जो बिंब है उनका मानवीकरण किया गया है। दूसरे स्टैंजा में इसमें कविता में मानवीकरण अलंकार का प्रयोग बहुत सुंदर तरीके से किया गया, जैसे पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास, दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, और तीसरा है पृथ्वी को धड़कती हुई ऊंचाइयां उन्हें थाम लेती हैं। यहाँ पर कुछ उपमाएं दी गई हैं, जैसे कि दिशाओं को मृदंग की तरह बजाते हुए, वे पेग भरते हुए चले आते हैं, वे पेग भरते हुए से चले आते हैं, डाल की तरह लचीले बेग से, ये उपमाएं हो गई से के कारण तुलना की गई है यहाँ पर। इस पद्यांश में भी जो ये पृथ्वी घूमती हुई आती है उनके बेचैन पैरों के पास, यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है, और जबकि साथ साथ में पुनरुक्ति अलंकार है। यहाँ सुनहले सूरज में अनुप्रास अलंकार है। कविता की भाषा जो है वो खड़ी बोली में एकदम मुक्त प्रवाह में लिखी गई है, जबकि इसमें बहुत सारे लाक्षणिक अर्थों का प्रयोग किया गया, जैसे सुनहले सूरज, बेचैन पैर, रंध्र, इन सब में लाक्षणिक भाषा का प्रयोग किया गया है। अभी आ, कम से कम दो कविताएं और पढ़ाने के बाद, हम दोस्त दोस्त पर बात करने के बाद हम इसके जो NCERT के और जो दूसरे प्रश्नोत्तर हम उस पर बात करेंगे। और इसी तरीके से चार चार चैप्टर के बाद हम प्रश्नोत्तर पर बात करते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो लाइक पसंद आ रहा है तो उसको लाइक कर दीजिए, और अगर अभी तक आप हमारे क्लास में को नहीं ज्वाइन किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमारी क्लास को ज्वाइन कर लीजिए। हम सभी सभी विषयों में आपको वीडियो वीडियो अपलोड करने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।